सो हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का यूट्यूब चैनल Aurstudy में। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर मैं आपको आप सभी के कमेंट के लिए यहाँ पर मैं kilogram का वीडियो लेकर फिर से आ चुका हूँ। बहुत ही इंटरेस्टिंग और बहुत ही शानदार वीडियो है। इस वीडियो में आपको kilogram और ग्राम का नॉलेज यहाँ पर मिलने वाला है, तो वीडियो को अंत तक देखिए। और ये जो क्वेश्चन है आपको डेली लाइफ में यूज करना है। इस तरह के जितने भी क्वेश्चन होते हैं आपको डेली लाइफ में यूज करना होता है, इसीलिए ये जो क्वेश्चन है बहुत ही इंपॉर्टेंट है, तो ध्यान से पढ़िएगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले क्वेश्चन को केयरफुली पढ़ेंगे। अगर अच्छे से क्वेश्चन को पढ़ लिए ना तो बहुत ही आसान तरीका से सॉल्व हो जाएगा। तो क्वेश्चन कह क्या रहा है, देखिए यहाँ पे क्वेश्चन कह रहा है 40 kg यानी 40 kilogram का दाम, यानी दाम मतलब मूल्य बोल सकते हैं, यानी 40 kilogram का दाम जो है 400 रुपये है, तो 4 ग्राम का दाम बताएं। बहुत ही शानदार क्वेश्चन है। यहाँ पर kg में दिया गया है, 40 kg का दाम है 400 ग्राम, लेकिन आपको निकालना क्या है, सिर्फ 400 ग्राम का दाम निकालना है। चार सॉरी यहाँ पर सिर्फ 4 ग्राम का दाम निकालना है, सिर्फ 4 ग्राम का दाम निकालना है। तो कैसे निकालेंगे, बहुत ही आसान तरीका बताने वाला हूँ। ये जो है एक एक नियम के तहत यहाँ पर यूज किया जाता है। तो चलिए वीडियो को यहाँ पर सॉल्व करते हैं बहुत ही आसान तरीका से। तो सबसे पहले आपको लिखना है यहाँ पे solution according to the question, यानी क्वेश्चन के अनुसार। अगर आप मेरे पुराने सब्सक्राइबर होंगे तो आपको पता होगा कि जब भी क्वेश्चन सॉल्व करते हैं जो यहाँ पर पहले दिया रहता है सबसे पहले उसको पहले लिखते हैं। यानी 40 kg का दाम दिया है 400 रुपया, तो इसको हम लिखेंगे पहले। तो चलिए यहाँ पर लिखते हैं 40 kg का दाम कितना रुपए दिया गया है, 400 रुपये दिया गया है क्वेश्चन में। हमको निकालना क्या है, तो 4 ग्राम का दाम निकालना है। तो 4 ग्राम का दाम हम कैसे निकालेंगे, यहाँ पर तो kilogram, हमको निकालना है 4 ग्राम का दाम। 100 ग्राम का दाम निकालना था तो हम निकाल लेते, लेकिन 4 ग्राम का दाम कैसे निकालेंगे, तो बहुत ही सिंपल तरीका बताने वाला हूँ, वीडियो पे एकदम बने रहिए। तो यहाँ पे 40 kg का दाम है 400, तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, 1 kg का दाम निकालेंगे। तो यहाँ पे सबसे पहले हम 1 kg का दाम निकालेंगे। अगर 1 kg का दाम निकल जाता है ना, तो उसके बाद हम उसको धीरे धीरे ग्राम की ओर ले जाएंगे और हम ग्राम में जो निकालना है यहाँ पर 4 ग्राम का दाम, ये हम निकालेंगे। तो चलिए वीडियो पे बने रहिए। तो 1 kg का दाम कैसे निकालेंगे, सबसे पहले आपको क्या लिखना है, यहाँ पे 40 kg का दाम दिया है 400 रुपया, तो 1 kg का निकालेंगे तो क्या करेंगे, यहाँ पे 40 kg है ना, आपको डायरेक्ट यहाँ पर 1 kg कर देना है। ये क्यों करना है चलिए आगे बताते हैं। यहाँ पर क्या है 400 रुपये, तो इसको आपको लिख लेना है। और यहाँ से जो मैंने 40 गायब किया है ना, इस 40 को उठाकर इसके बट्टे में लगा देना है यहाँ पे।
अब क्या करना है, इसको कटा लेना है, तो चलिए कटा लेते हैं। तो यहाँ पर एक जीरो से एक जीरो कैंसिल हो जाएगा और चार से चार एकम चार और चार दहा के चालीस, यानी दस बटे एक का मतलब हो गया दस, यानी एक के जी का जो दाम हो गया हमारा दस रुपये हो गया। I hope आपको समझ में आ रहा होगा। एक के जी का दाम जो हो गया हमारा कितना हो गया, दस रुपया। हमको निकालना है चार ग्राम का दाम, तो हमको इसको क्या करना होगा, ग्राम में कन्वर्ट करना होगा। तो एक kilogram यानी एक kg में हमारा यहाँ पर एक हजार ग्राम होता है और एक हजार का ग्राम का दाम कितना दिया है, दस रुपया दिया गया है। हमको निकालना है चार ग्राम का दाम, तो हम क्या करेंगे, सबसे पहले एक ग्राम का दाम निकालेंगे। अगर एक ग्राम का दाम निकल जाता है ना तो चार ग्राम का दाम तो बेहद आसान तरीका से निकल जाएगा। तो चलिए एक ग्राम का दाम कैसे निकालेंगे, यहाँ पर है एक हज़ार ग्राम, यहाँ पर डायरेक्ट आपको करना है एक ग्राम और यहाँ पर है दस रुपया, तो इसको दस लिख देना है। और यहाँ पर एक हज़ार की जगह पर मैंने एक किया है, तो इस एक हज़ार को उठाकर क्या करेंगे, इसके बटे में लगा देंगे। देख सकते हैं बहुत ही आसान तरीका है। अब यहाँ पर आपको क्या करना है कि यहाँ पर ऊपर एक जीरो से नीचे एक जीरो कैंसिल कर देना है। यहाँ पर एक बच गया और नीचे क्या बच गया, एक पर डबल जीरो यानी सौ बच गया। तो यहाँ पर एक ग्राम का जो दाम हो गया एक बटे सौ रुपया हो गया। तो हमको क्या करना है, यहाँ पर हमको चार ग्राम का दाम निकालना है। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पर दोनों तरफ चार से गुना कर देंगे, हमारा चार ग्राम का दाम निकल जाएगा। यानी यहाँ पर एक ग्राम है तो हम क्या करेंगे, यहाँ पर एक गुने चार ग्राम कर देंगे, क्योंकि चार ग्राम का दाम निकालना है। यहाँ पर एक बटे सौ रुपया है तो इसमें भी हम चार से गुना कर देंगे, तो यहाँ पर एक गुना चार ग्राम बराबर हो जाएगा चार ग्राम। और यहाँ पर चार बटे, यहाँ पर एक बटा सौ गुना चार है, तो चार से ये जो सौ है यहाँ पे पच्चीस बार में कटेगा, क्योंकि पच्चीस चौके सौ, यानी एक बटे पच्चीस, एक बटे पच्चीस हो गया। यानी चार ग्राम का जो दाम हो गया कितना हो गया, तो आपको एक में पच्चीस से भाग करना है, यानी यहाँ पर जीरो पॉइंट फोर रुपये हो जाएगा। देख सकते हैं बहुत ही आसान तरीका है। यहाँ पर हमारा चार ग्राम का जो दाम है जीरो पॉइंट फोर रुपये और यही इस क्वेश्चन का फाइनल आंसर है। I hope आपको समझ में आ गया होगा kilogram और gram क्या होता है। अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के पास शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, क्योंकि चैनल पर इसी तरह का डेली यूज यहाँ पर math प्रोवाइड किया जाता है। चलिए मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में।